ओम सिरी गनेशाय नमदोस्तो एश्टो समाधान यूट्योग चैनल में आपका हार दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 11 नवंबर शनिवार के राशी फल के बारे में कीह दिन मेश राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मेस रासी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज आपके मित्रों का आपको भरपूर शयोग प्राप्थ होगा जो आपको काफी शकार आत्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत्साहित करेंगे दोस्तो आपको अपने करचित्र में आज कई कारों के लिए अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तो आज का दिन आर्थिक दरश्टी कौन से आपके लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो आपके आर्थिक इस्तिती में काफी अनुकूल बदलाव आएंगे और आपके वेविसाय में विवरत दी होगी आमंदनी के स्रोत में इजाफा होगा और आप आर्थिक तोर पर आज अच्छा सावंजस बना कर रख पाएंगे दोस्तो आपकी मुलाकात अपने मामा और मौशी के परिवार से आज हो सकती है जिन से मिन कर आपको काफी खुसी होगी और वहें आपके किसी काम में काफी मदद भी करेंगे जादोस्तो साथिसाथ धर्मिक क्रिया कलापों में विविरत दी होगी और आप उनके ऊपर खर्च भी कर सकते हैं शंगर्स करने के बाद कारों में आपको सफलता आज अवस्से ही प्राप्त होगी यदि आप किसी यात्रा के लिए जाने के इक्षा रखते हैं तो वह भी प्रियास करने में आपको सफलता मिलेगी यदि आप कारे छित्र में अपनी मेहनत जारी रखते हैं त बस आपको अपना अच्छा प्रदसन प्रतेक छित्र में देना होगा ताकि आप उसके पैणाम सरूप प्राप्त हुए हर सुक को अच्छे से भूग सकें और इसी कारण आपका मनोबल भी बड़ेगा जिसके कारण आप काफी उत्सा में रहेंगे और अपनी उर्जा के बल प काफी आनंद में बीतेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो आपके लिए आवशक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेने से पहले अपना पूरा समयले और सोच समझ कर ही समस्याओं का हल निकाले और समस्याओं को हल करने के लिए प्रियाप्त संसादनों को जुटाएं दोस्तो परिवारिक जीवन में आज चिंताओं की व्रद्धी हो सकती हैं यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याओं धीरे-धीरे काबू में आ जाएंगी या दोस्तो साथिसाथ पैसे के लेंदेन में भी आज आपको साथानी रखना आती आवसक हैं तता किसी भी अन्य व्यक्ति को धन देना नुकसाम दायक हो सकता है इस दिन मानसिक असांती तता तनाव पूर्ण इस्तितियां जादा हो सकती हैं इसलिए किसी भी तरह का ठोस निर्ण लेने से पहले आपको कई बार सोच विचार आवस से ही कर लेना होगा यह आपके लिए काफी फाइदेबंद साबित होगा दोस्तो साती सात क्रोध पर नियंतन एम वानी पर आपको आज सैयम रखनी की अतियाव शक्ता है अन्यता विवाद की इस्तितियां बन सकती हैं परिवार का माहौल आपके अनुकूल रहेगा लेकिन ध्या के लिए तैयार रहना होगा अन्यता इस्तिती आपके नियंतन से बहार हो सकती हैं आपको परिवार के लोगों के साथ धन संबंदित समस्याओं को भी सुलजाना होगा और अपनी और से अधिक से अधिक योगदान करने के लिए भी तैयार रहना होगा दोस्तो साती सात उच सिक्षा के लिए प्रियासरत लोगों को भी अभी थोड़ा प्रियास और जारी रखना होगा तथा प्रितिक्षा करनी होगी कोंकि फिलाल उनके लिए अधिक अच्छा आफसर दिखाई नहीं दे रहा लेकिन आपको हिम्मत हारने की बिल्कुल भी आवश्कता नहीं है क्योंक सकते हैं या फिर अपने मन की बात शेयर करना चाते हैं तो वह भी कर सकते हैं इसके लिए समय काफी अनुकूल है दोस्तों आज आपके प्रेम संबंद काफी मजबूत होंगे आपसी संबंदों में घनिश्टता आपको एक नई इस्पूर्ती प्रदान करेगी जीवन साती क अबी आज आपको पूरा शेयोग प्राप्त होगा साती सात विवायत जातकों के लिए भी आज का दिन बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तों आज का दिन आपके प्रेम जीवन के लिए बहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वैवसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो वैवसाय धंदे में आज आर्थिक लाब और नोकरी में तरक्की के अनेको योग बन रहे हैं ग्रहनक्षत्रों के अनुकूल रहने से आस्मिक धनलाब के भी आज अनेको योग बन रहे हैं दोस्तो आपको पैसे के लेन देन में भी अधिक फायदा होगा रुके हुए सबी कर रहे हैं आज आपके पूर्ण होंगे और धनलाब की आज अच्छी इस्तिती रहेगी जिससे आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तो वैपार विस्तार की आज आप नहीं योजनाएं बनाएंगे वैपार को लेकर भी आज आप किसी यात्रा पर जा सकते हैं जो आपके लिए काफी लाबदाएक साबित होंगी दोस्तो साथी साथ आज आप प्रॉपर्टी में भी निवेस कर सकते हैं जो भविश्य में चल कर आपके लिए काफी लाबदाइक साबित होंगे नोकरी करने वाले जातकों के लिए भी आज का दिन भहुती अच्छा दिन रहने वाला है दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्थ कैसा रहने वाला है दोस्तो बुद्धिमानी से आप उरजा सकती का प्रियोग करें ताकि आपको सारेरिक रूप से कोई परिसानी ना हो और आपका जीवन काफी खुस में बना रहे दोस्तो साती सात यदि आप उम्र दराज हैं तो संभव है कि आज आपको कुछ सेयत के मामलों में अधिक नियमित होने की आवशक्ता पढ़ सकती है जिससे आज आपको कुछ योगासनों का भी सहारा लेना पढ़ सकता है और साती सात आपको अपने खानपान पर भी विशेश रूप से ध्यान देने की आवशक्ता पढ़ सकती है दोस्तो साती सात अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वैयाम करें स्वस्त रहें दोस्तो बात कर लेते हैं अज़ आपके लिए विशेश खुपाई क्या है दोस्तो आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद थोड़े से काले तिल थोड़ा सा आटा और थोड़ा सक कर लें इसके बाद आप इन तीनों चीज़ों को मिला कर इसका एक मिष्रण त बहुत जल्द प्रशन होकर आपके समस्त कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके चीवन में परिशानिया चल रही हैं समस्त परिशानियों कांत करेंगे और आपके समस्त कार रहें भगवान शनिदेव के आसिरवाद से बहुत यासानी से बनने लगेंगे दोस्तो भगवान शनिदेव का सिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैश शनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद